नमस्कार, आप देख रहे हैं जियो news. तो दोस्तों, वक्त हो गया है दोपहर की बड़ी खबरों को जानने का। तो उससे पहले अगर आपने अभी तक जियो news को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर जियो news को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए। pm modi ने कहा, तीसरे चरण में उठाए गए कदम चौथे में जरूरी नहीं, राज्य 15 मई तक लॉकडाउन पर रोड मैप बताएं। जी हां, लॉकडाउन को पूरी तरह से नहीं हटाने बल्कि प्रतिबंधों में धीरे धीरे छूट देने का संकेत देते हुए प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि उनका दृढ़ मत है कि लॉकडाउन के पहले तीनों चरणों में जिन उपायों की जरूरत थी वे चौथे में जरूरी नहीं है। उन्होंने मुख्यमंत्रियों से 15 मई तक व्यापक रणनीति के लिए सुझाव देने के लिए कहा है कि वे अपने अपने राज्यों में लॉकडाउन की व्यवस्था से कैसे निपटना चाहते हैं। प्रधानमंत्री मोदी ने सोमवार को मुख्यमंत्रियों के साथ इस बीमारी से उत्पन्न स्थिति पर विस्तृत चर्चा की और कहा कि देश की अर्थव्यवस्था को पटरी पर लाने के लिए संतुलित रणनीति बनाने की जरूरत है और इस पर ध्यान देने की जरूरत है कि गांव इस बीमारी से मुक्त रहे। आईआरसीटीसी की वेबसाइट पर विशेष ट्रेनों की बुकिंग शुरू, 20 मिनट में बिकी हावड़ा दिल्ली टिकट। जी हां, आईआरसीटीसी ने अपनी वेबसाइट पर सोमवार शाम 6 बजे के बाद 12 मई से चलने वाली विशेष ट्रेनों के लिए बुकिंग शुरू की है और हावड़ा नई दिल्ली मार्ग की ट्रेन के एसी वन और एसी थ्री की सभी टिकट 10 मिनट के भीतर बिक गई और सभी सीट 20 मिनट में आरक्षित हो गई। टिकटों की बुकिंग पहले शाम 4 बजे से शुरू होनी थी, लेकिन कुछ तकनीकी दिक्कत के कारण उसमें देरी हुई। शाम करीब पौने पाँच बजे आईआरसीटीसी ने सूचित किया कि बुकिंग शाम छः बजे से शुरू होगी। हावड़ा नई दिल्ली ट्रेन मंगलवार को हावड़ा से शाम पाँच बजकर पाँच मिनट पर रवाना होने वाली है। वेबसाइट पर टिकट उपलब्धता जांचने पर पता चला कि भुवनेश्वर नई दिल्ली विशेष ट्रेन के एसी वन और एसी थ्री की टिकट भी शाम साढ़े छः बजे तक बिक चुकी थी। भारतीय रेल 12 मई से चरणबद्ध तरीके से यात्री ट्रेन सेवाएं शुरू कर रही हैं और शुरुआत में चुनिंदा मार्गों पर 15 जोड़ी ट्रेन यानी अप एंड डाउन मिलाकर 30 ट्रेनें चलेंगी। विशेष ट्रेन नई दिल्ली रेलवे स्टेशन से चलेंगी। केंद्र सरकार ने 14 राज्यों के लिए जारी किए छह हज़ार एक सौ पंचानवे करोड़ रुपए। इस बढ़ती बीमारी से निपटने में मिलेगी मदद। जी हां, इस बढ़ती बीमारी से उत्पन्न आर्थिक मुसीबत के बीच केंद्र सरकार ने 14 राज्यों को 6000 करोड़ रुपए जारी किए हैं। सोमवार को पंद्रहवें वित्त आयोग द्वारा अनुशंसित post development revenue deficit grant की दूसरी मासिक किस्त के तौर पर छह हज़ार एक सौ पंचानवे करोड़ रुपए दिए गए हैं। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण के कार्यालय द्वारा जारी एक बयान में कहा गया है कि केंद्र सरकार ने post development revenue deficit grant की दूसरी मासिक किस्त के तौर पर चौदह राज्यों को छह हज़ार एक सौ पंचानवे करोड़ रुपए जारी किए हैं। यह राज्यों को इस बीमारी से निपटने के दौरान अतिरिक्त संसाधन प्रदान करेगा।
pm modi के साथ बैठक में बोले केजरीवाल, कहा निरुद्ध क्षेत्रों को छोड़ शेष दिल्ली में आर्थिक गतिविधियां शुरू हो। जी हां, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सोमवार को विभिन्न राज्यों के मुख्यमंत्रियों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए हुई बैठक में दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal ने कहा कि निरुद्ध क्षेत्रों को छोड़कर राष्ट्रीय राजधानी के बाकी इलाकों में आर्थिक गतिविधियां दोबारा शुरू करने की अनुमति दी जानी चाहिए। प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्रियों के बीच परामर्श का ताज़ा दौर इस बढ़ती बीमारी को नियंत्रित करने की रणनीति को मजबूत करने और चौवन दिनों के लॉकडाउन समाप्त होने के बाद की आर्थिक गतिविधियों को सुनियोजित तरीके से शुरू करने के लिए था। सूत्रों ने बताया कि संवाद के दौरान मुख्यमंत्री ने कहा कि इस बढ़ती बीमारी के चलते निरुद्ध क्षेत्र घोषित इलाकों को छोड़कर बाकी दिल्ली में आर्थिक गतिविधियों को बहाल करने की अनुमति दी जानी चाहिए। रेलवे ने यात्रा के दौरान आरोग्य सेतु ऐप को मोबाइल में रखना किया अनिवार्य। जी हां, देशव्यापी लॉकडाउन के बीच आज से एक बार फिर पटरियों पर ट्रेनें दौड़ेंगी। वहीं भारतीय रेलवे ने मंगलवार से शुरू हो रही विशेष यात्री ट्रेनों में यात्रा के लिए आरोग्य सेतु ऐप को फोन में डाउनलोड करना अनिवार्य कर दिया है। रेलवे ने बताया कि विशेष ट्रेनों की अगले सात दिन के लिए सोलह दशमलव एक पाँच करोड़ रुपए मूल्य की पैंतालीस हज़ार पाँच सौ तैंतीस से अधिक टिकट बुक की गई हैं, जो कि बेरासी हज़ार तीन सौ सत्रह यात्रियों के टिकट की बुकिंग थी। रेलवे ने दिल्ली से बड़े शहरों के बीच पंद्रह जोड़ी विशेष ट्रेनें चलाने की घोषणा की थी, जिसके यात्रा दिशा निर्देश में इस ऐप को फ़ोन में रखना अनिवार्य नहीं बताया गया था। लेकिन सोमवार को मध्यरात्रि में रेल मंत्रालय ने एक ट्वीट करके इसके अनिवार्य होने की जानकारी दी। वहीं इससे पहले सोमवार को रेलवे ने इस ऐप को फ़ोन में रखने की सलाह दी थी, जो कि अनिवार्य नहीं था। लेकिन अब रेलवे ने कहा है कि जो यात्री ट्रेनें शुरू हो रही हैं उसमें यात्रा शुरू करने से पहले यात्रियों के लिए फ़ोन में आरोग्य सेतु ऐप डाउनलोड करना अनिवार्य होगा।